नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आज कुछ छोटी छोटी कई सारी न्यूज हैं और वन बाय वन सबको कवर करते हैं। अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो शायद आपके लिए इंपॉर्टेंट भी होंगी, और नहीं तो हो सकता है कि अगर आप किसी एक पर्टिकुलर कॉइन के बारे में अगर पूछना चाहें तो शायद आज वो टॉपिक आपके लिए नहीं है। चलिए मैं जो छोटी छोटी न्यूज हैं उनको सबको कवर करता हूं वन बाय वन। पहले तो देखिए जो आजकल अपने यहाँ ट्रेंड चल रहा है, ट्रेंड क्या चल रहा है और वो बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, तो बहुत ज़रूरी है, वो ये है प्रूफ ऑफ रिजर्व को दिखाना। इंडियन एक्सचेंज कोई भी दिखाने को अभी तैयार नहीं है, जो दिखा भी रहे हैं वो आधा अधूरा दिखा रहे हैं, पहले तो दिखा ही नहीं रहे। एक दिखाया भी है CoinDCX ने, वो भी आधा अधूरा है, कोई बहुत क्लियरिटी उसमें भी नहीं है। तो यहाँ देखिए साहब, आप सबसे वही रिक्वेस्ट है, सब कर रहे हैं, मैं भी आपसे कर रहा हूं कि आप जो है जिस एक्सचेंज को कम से कम यूज करते हैं आप उसको ट्वीट जरूर करें कि भाई क्या हिसाब किताब है, बाहर रखो, निकालो। क्यों? मैंने इसका एक जीता जाता प्रमाण आपको सुबह ही दिया है, क्योंकि सुबह मैंने आपको Earn with Rohitash Channel पर एक आपको वीडियो दिया था, अगर नहीं देखा है तो आप मेरे इस दूसरे चैनल पर जाके देख सकते हैं कि तैंतीस सौ अकाउंट इन एक्सचेंजों की वजह से कहीं ना कहीं खत्म होने वाले हैं। तो किसकी गलती है? ये एक्सचेंजों की गलती है, और ये अभी भी कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ वो कहते हैं अंदर खाने छुपा रहे हैं। तो इसलिए पूछना बहुत जरूरी है कि भाई आपके पास जो है माल मसाला किसका है, हमारा ही है या आपका भी कुछ है, या सिर्फ यूं ही सब इसकी टोपी उसके सर और उसकी टोपी इसके सर घुमा रहे हो टोपी सबके ऊपर। तो वो चीजें देखिए, ये अपने आप तो देने से रहे, आपको खुद ही मेहनत करनी पड़ेगी। और आपको अगर अपना फंड सेफ रखना है तो देखिए ये मेहनत कर लोगे तो बहुत ज्यादा है, अच्छा ही रहेगा। नहीं करोगे तो भाई बाद में ब्लेम करने के अलावा और कुछ नहीं बचता। अगर एक साहब उसने ऐसे कर लिया तो भाई उसको तो कहते मौका आपने दिया तो वो तो करेगा। तो बेहतर है कि सब मिलके मांगे, ज्यादा अच्छा है कि भाई अपना प्रूफ ऑफ रिजर्व दिखाइए, जो है जैसा है कम से कम उसको अपने वॉलेट एड्रेस के साथ दिखाइए। ये नहीं कि सिर्फ आके यूं ट्विटर पे एक ट्वीट डाल दिया कि ये हो गया, नहीं नहीं, ऐसे नहीं। आप बाकायदा अपना उसका वॉलेट एड्रेस भी साथ में दो, जिससे कि पता तो चले और बाद में भी हम ट्रैक कर सकें कि आपके पास क्या है। क्योंकि अभी तो आपने ठीक है जैसे तैसे कहीं से अगर जुगाड़ करके दिखा भी दिया तो आगे जाके फिर क्या कि तू मुझे दे दे मैं तुझे दे देता हूं, तो वो चीज नहीं चलेगी। तो इंडियन एक्सचेंज को इस पे थोड़ा सा प्रेशराइज अब करना पड़ेगा और हम सब मिलके ही करेंगे तब ये काम हो पाएगा। दूसरा देखिए crypto डॉट कॉम ने अपना सारा शो कर दिया है, कुल मिला के सही काम है। binance ने किया, चलो वो भी ठीक है। तो इस तरीके से देखिए जब और इंटरनेशनल एक्सचेंज जब इस तरीके से कर रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम कहां पर है? कहीं ना कहीं दिल काला है, ऐसा ही हो सकता है। तो ये चीज देखिए हम सब मिलके करेंगे तो जरूर होगी, क्यों नहीं होगी, ठीक है। और नहीं तो फिर बाद में फिर बॉयकॉट भी करना पड़ेगा, सीधी सी बात है। जहां पैसा हमारा फंस रहा है हम वहां क्यों पैसा लगाएं। इसका मैं एक उदाहरण आपको देता हूं, इंडिया का नहीं है, ऑस्ट्रेलिया का है। ऑस्ट्रेलिया का एक एक्सचेंज है Digital Surge, वहां पर लगभग तीस हजार अकाउंट हैं, यानी कि इन्वेस्टर्स हैं जिनके अकाउंट हैं, और वो सब के सब फंस गए। फंस इसलिए गए कि ये एक्सचेंज कोलैप्स हो गया। जबकि इसके सीईओ ने दो दिन पहले ही बहुत अच्छी घोषणा करी कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप दबा के ट्रेड कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं, ऐसा है वैसा है, यानी अच्छा खासा चने के झाड़ पे चढ़ा दिया। और दो ही दिन में ये एक्सचेंज कोलैप्स हो गया और इनके फंड सब के सब फंस गए, यानी दो ही दिन के अंदर। तो ये कहानी हो जाती है। इसलिए हमारे लिए भी जरूरी है कि हम अपने एक्सचेंजों का बही खाता खंगालें कि भाई दिखाओ आपके पास है क्या। मैंने आपको उदाहरण दिया है Digital Surge, अब मैं आपको एक स्क्रीनशॉट भी दे रहा हूं, आप देख सकते हैं। और बाकी अगर वीडियो देखना है तो Earn with Rohitash Channel पे आप देख लीजिए। मैंने सुबह ही आपको वीडियो दिया है कि तैंतीस सौ अकाउंट अपने एक्सचेंजों की वजह से ही कहीं ना कहीं खतरे में है। और तो देखिए मार्केट में अभी ज्यादातर नेगेटिविटी ही चल रही है। और देखिए छोटे मोटे उनकी वजह से नहीं, सब बड़े बड़े लोगों की वजह से। CZ Binance, Sam Bankman Fried यानी एफटीएक्स का जो सीईओ था, इनकी आपस की तू तू मैं मैं अभी तक खत्म नहीं हो रही है, आपस में ट्वीटबाजी अभी भी चल रही है। तो देखिए जब बड़े बड़े लोग जब नेगेटिविटी फैलाते हैं तो वो फिर वो, वो वर्ल्ड स्केल पर जो है चलती है। हम लोग अगर थोड़ा बहुत बोल देते तो ज़्यादा उसका इंपैक्ट नहीं आता, ना ज़्यादा फर्क पड़ता है। आज इसी बात पे एक बात आ गई कि हमारे एक भाई साहब जो है हमारे साथ सब्सक्राइबर ही थे, कहते हैं सर आप तो नेगेटिव न्यूज़ दे रहे हो इसलिए हम आपको अनसब्सक्राइब कर रहे हैं। तो भाई साहब कर दो, कोई दिक्कत नहीं, हम तो सच बोलेंगे, आपको हजम होती है तो ठीक है, नहीं होती तो कोई बात नहीं। अब क्या एक CZ Binance बोल रहा है उसको क्या करोगे आप, गोली मारोगे जाके? या इलोन मस्क ने ट्वीट डाला है, क्या आपने पढ़ा? जाके इलोन मस्क को ट्विटर पे फॉलो कीजिए, उसी बंदे से कह रहा हूं जिसने कहा कि मैं आपको अनसब्सक्राइब कर रहा हूं, जाके इलोन मस्क को फॉलो कीजिए, उसने बाकायदा ट्वीट डाला हुआ है कि अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ा तो 2023 तो 23, 2024 भी चला जाएगा। जो बुल रन का आप ख्वाब पाले बैठे हो ना 2024 का, वो भी चला जाएगा। तो भाई ऐसे लोगों का क्या करोगे, इलोन मस्क का क्या करोगे, गोली मारोगे? तो भाई ये है कि इंपैक्ट आता है बड़े बड़े लोगों के ट्वीट से जो ये नेगेटिविटी फैलाते हैं। अब इलोन मस्क ने जो बोला कि भाई अगर जो चौदह तारीख को इंटरेस्ट रेट बढ़ा तो ये मान लीजिए 2023 तो आपका गया, वो तो साफ कहता है कि 2023 में तो रिसेशन फुल स्केल पे होगा, यानी कि मंदी, और मंदी में तो भाई साहब कोई भी तेजी आती नहीं, कुछ भी कर लो किसी भी फील्ड में। मैं cryptocurrency की बात नहीं कर रहा, मैं स्टॉक मार्केट की भी, जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जितने भी हैं, तो वहां तो हालत और ज्यादा खराब होती है। तो भाई साहब इन बड़े बड़े लोगों का क्या करोगे जो नेगेटिव ट्वीट पे ट्वीट ठोके जा रहे हैं? बेहतर है कि ये दो चार महीने की छुट्टी पे चले जाए, वो ज्यादा अच्छा है। इनके ट्वीट्स जो है मार्केट में ज्यादा नुकसान कर रहे हैं। उधर CZ Binance और सैम बैंकमैन फ्राइड वो अभी भी लगे पड़े हैं। वो कहता है कि आप जीत गए। भाई एफटीएक्स का जो मालिक था, जो सीईओ था, वो कहता है CZ Binance को भाई डोंट ट्वीट डाला, ठीक है you won, आपने जीत लिया गढ़। तो सही बात है भाई, CZ Binance एक तरह से उस लड़ाई में तो जीत गया, एफटीएक्स को खत्म करना था वो उसने कर दिया।
तो भाई नेगेटिविटी आती है सिर्फ बड़े लोगों के उनसे, तो वो जो सोच है ना आपकी छोटी वाली, उसको थोड़ा बड़ा करो भाई। कुएं के कुएं के मेंढक कब तक रहोगे? थोड़ा सा इंटरनेशनल लेवल पर सोचो जाके, अभी भी आप इंडिया लेवल पर ही सोच रहे हो। <laughs> खैर मजाक की बात है। तो भाई <clears throat> बेहतर यह है कि आप थोड़ा सा अपने बारे में सोचिए, अपने फंड के बारे में सोचिए, वो ज़्यादा बेहतर है। बाकी जो जैसा चल रहा है वो तो चल ही रहा है। आज की डेट में देखिए कोई भी आज टॉपिक जो है cryptocurrency पर ट्रेंड नहीं कर रहा। आप मजे की बात ये देखिए, कोई भी टॉपिक आज की डेट में ट्रेंड नहीं कर रहा है, यानी इतनी सुस्ती आ गई है मार्केट में। दूसरा, यहां पर आपको एक पॉजिटिव चीज बताता हूं, वो ये है कि NFT का शायद दोबारा से क्रेज बढ़ सकता है। अब पूछोगे आप कैसे, मैं बता दूं। CZ Binance ने बाकायदा दो दिन से काफी इस पे NFT पर बोलना शुरू किया है, और ये बोलना तब से शुरू किया है, अभी दो दिन से तो कुछ ज्यादा ही बोल रहा है। उसका एक बाकायदा एक छोटा सा इंटरव्यू भी उसके binance के उस पर पड़ा हुआ है, आप उसका ट्विटर हैंडल पे जाएंगे तो वहां आप देख सकते हैं, वहां बाकायदा उसके ऊपर बोल रहा है NFT के ऊपर। तो वो NFT जो है पर्सनल भी हो सकती हैं, स्पोर्ट्स से रिलेटेड भी हो सकती हैं, और आपके सेल्फ तो उसकी अपनी है ही, और रोनाल्डो की NFT. तो जब से उसने रोनाल्डो की NFT का जो अपने एक तरह से लॉन्च की, तब से उसका NFT की तरफ थोड़ा सा क्रेज बढ़ गया है और वो NFT को प्रमोट कर रहा है एक तरह से। तो देखिए NFT वाले अब यहां पर थोड़े जो कॉइन होंगे ना, जो टोकन है NFT वाले, उनका हो सकता है कुछ थोड़ा सा रंगत बदल जाए, या हो सकता है उनमें कोई तेजी हल्की फुल्की आ जाए। तो थोड़ा सा आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, क्योंकि मैंने कहा ना ये बड़े लोग कुछ भी बोलते हैं उसका इंपैक्ट मार्केट पर आता है, चाहे वो नेगेटिव बोले या पॉजिटिव बोले। तो फिलहाल सॉरी CZ Binance NFT के ऊपर काफी फोकस कर रहा है, तो कहीं ना कहीं NFT वाले जो टोकन या कॉइन है उनमें आप थोड़ा सा हिसाब किताब देख सकते हैं कि क्या इनमें कोई फर्क पड़ेगा। मार्केट में तो फिलहाल ऐसा ही कुछ ज़्यादा अच्छा चल नहीं रहा है, बहुत कुछ ऐसे ही चल रहा है, बस हल्का फुल्का। और बाकी मार्केट तो देखिए अपना वही अठारह हज़ार, ओ सॉरी अठारह हज़ार तो बहुत बड़ी बात हो गई, अभी सत्रह हज़ार दो सौ के रेट में चल रहा है अपना bttc. तो फिलहाल इस बाउंड को तोड़ के वो अठारह हज़ार क्रॉस नहीं करता तब तक देखिए कोई मज़ेदारी मार्केट में दिखाई नहीं देगी। तो आप मस्त रहिए, और आज मैच है इंडिया बांग्लादेश का, वो देखिए और एंजॉय कीजिए। फिर मिलते हैं, नमस्कार।